दोस्तों स्वागत है आप सभी का Fantasy Inside के एक और नए प्रेडिक्शन वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच में जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा उसका dream11 prediction के बारे में क्या रहने वाला है इस मैच का pitch report एंड कौन कौन सा ऐसा यूनिक प्लेयर्स है जो इस मैच में ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखो ये मैच खेला जाएगा स्काई स्टेडियम वेलिंगटन पर। इसका pitch report क्या है, क्योंकि pitch report जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। न्यूजीलैंड पर मैच खेला जाएगा, आपको पिच के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर टीम क्रिएट करना होता है। स्पेशली फास्ट बॉलर्स यहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो सब कुछ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कौन कौन सा ऐसा प्लेयर्स है जिनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई है इस मैच में, बट इस मैच में फ्लॉप जाने वाला है। एंड कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जिनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा बिलो है, ट्वेंटी परसेंट से भी सिलेक्शन लो है, बट इस मैच में आप लोगों के लिए वो ट्रम्प कार्ड होने वाला है जीएल में। सभी डिटेल्स के बारे में मैं आप लोगों को आगे बताने वाला हूँ, बट सबसे पहले pitch report देख लेते हैं। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट चीज़, अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टॉस के बाद जो भी फाइनल pitch report होगा, ग्रैंड लीग का टीम होगा एंड स्मॉल लीग का जो कॉम्बिनेशन होगा, सब कुछ आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पर दिया है, टेलीग्राम चैनल को याद करके ज्वाइन कर लेना, आप लोग बहुत अच्छा विनिंग करोगे। सबसे पहले पिच का बात करें तो ये मैच खेला जाएगा स्काई स्टेडियम वेलिंगटन पर। यहाँ पर अभी तक ग्राउंड की स्टेट की बात करें टोटल 15 मैचेस खेला जा चुका है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीमों ने सेवन मैचेस को विन किया है एंड बैटिंग सेकंड करने वाली टीमों ने दोस्तों एट मैचेस को विन किया है। सो उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है क्योंकि ये एक बैलेंस्ड पिच है, बैटर्स के लिए अच्छा हेल्प रहता है एंड फास्टर बॉलर्स के लिए भी हेल्प रहता है इस ग्राउंड पर। एवरेज फास्ट इनिंग्स स्कोर देख लो 162 का है, जो कि डिसेंट है। मुझे लगता है जो भी टीम यहाँ पर पहले इनिंग्स में बैटिंग करेगा 170 प्लस रन स्कोर कर सकता है। स्पेशली ऑस्ट्रेलिया का टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, सो ऑस्ट्रेलिया की फेवर में ही हमें यहाँ पर टीम क्रिएट करना होगा। न्यूजीलैंड की टीम में भी काफ़ी अच्छे अच्छे बैटर्स हैं। सो कौन कौन सा प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होगा आगे मैं बताने वाला हूँ आप लोगों को डिटेल में। स्कोरिंग पैटर्न भी अगर आप लोग देखेंगे 150 से बिलो छः बार स्कोर हुआ है, 151 से लेकर 169 के बीच में फोर टाइम, 170 से लेकर 189 के बीच में वन टाइम एंड 190 के अबव फोर टाइम स्कोर हो चुका है। सो काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोर भी यहाँ पर हो सकता है अगर फ्लैट पिचेस दिया जाता है, वो कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। अगर ओवरकास्ट कंडीशन होता है तो यहाँ पर फास्टर बॉलर्स को ज़्यादा हेल्प मिलेगा। इसीलिए कहता हूँ फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। अब जो यहाँ पर इस ग्राउंड पर लास्ट थ्री मैचेस खेला गया उसका रिकॉर्ड देख लेते हैं। ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड के बीच में ही वो सीरीज खेला गया था, सो बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्टेट। लास्ट मैच यहाँ पर खेला गया था सेवेंथ मार्च 2021 को ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड के बीच में। ऑस्ट्रेलिया ने बैटिंग फर्स्ट किया था, 142 रन ही स्कोर कर पाया था उस मैच में एंड न्यूजीलैंड ने बहुत आसानी से चेस कर लिया था। उस मैच में पेसर्स को सेवन विकेट, स्पिनर को फोर विकेट मिला था। फिफ्थ मार्च को एक और मैच खेला गया था ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड के बीच में ही। उस मैच में ऑस्ट्रेलिया ने बैटिंग फर्स्ट करके 156 रन स्कोर किया था एंड न्यूजीलैंड टोटल को चेस नहीं कर पाया था। उस मैच में पेसर्स को फाइव विकेट, स्पिनर को मिला था टेन विकेट। एक और मैच उस सीरीज का खेला गया था एंड वो काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच था। उसमें ऑस्ट्रेलिया ने 200 प्लस रन स्कोर किया था एंड न्यूजीलैंड रन भी स्कोर कर पाया था। सो आप लोग देख सकते हो कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है, टोटल यहाँ पर डिफेंड भी हो सकता है एंड चेज भी हो सकता है बहुत आसानी से, क्योंकि बाउंड्री डायमेंशन भी थोड़ा सा छोटा है। ओवरऑल लास्ट थ्री मैचों की पेस वर्सेस स्पिन की बात करें, पेसर्स को 17 विकेट मिला है दोस्तों एंड स्पिनर को मिला है 23 विकेट। सो स्पिनर भी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आगे मैं आप लोगों को बताऊंगा कौन कौन सा स्पिनर को आपको रखना होगा अपनी टीम में। आप दोनों ही टीमों की संभावित इलेवन की अगर बात करें, देखो बहुत सारे प्लेयर्स हैं जो अनअवेलेबल है बट लोग उसको फिर भी पिक करके जा रहा है। सो आगे मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कौन कौन सा प्लेयर्स नहीं खेलेगा यहाँ पर। और टीम ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करें, डेविड वार्नर के साथ ट्रेविस हेड ओपनिंग करने वाला है। नंबर थ्री मिचेल मार्श जो कि कैप्टनसी भी करेगा। उसके बाद Josh Inglis, then Glenn Maxwell, Tim David, Matthew Short, Pat Cummins, Mitchell Starc, Josh Hazlewood and Adam Zampa. ये होने वाला है ऑस्ट्रेलिया का संभावित इलेवन। और दूसरी तरफ न्यूजीलैंड की अगर बात करें, फिन एलन के साथ डेविन कॉनवे ओपनिंग करने आएगा। नंबर थ्री रचिन रविंद्रा, उसके बाद Will Young, Glenn Phillips, Mark Chapman, Mitchell Santner, Adam Milne, Tim Southee, Ish Sodhi and Lockie Ferguson. ये होने वाला है दोस्तों न्यूजीलैंड का इलेवन। इसके अकॉर्डिंग ही हम अभी टीम क्रिएट करने वाला है। एक दो चेंजेस होगा जो मैं टेलीग्राम पर आप लोगों को अपडेट दे दूंगा। अब चलिए ड्रीम इलेवन के अंदर चलते हैं, वहां जाके हम लोग अपना टीम क्रिएट कर लेते हैं। सो देखो दोस्तों, यहाँ पर अगर सबसे पहले कॉम्बिनेशन की बात करें, दोनों टीमें बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है बट फिर भी ऑस्ट्रेलिया का जो टीम है वो थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आ रहा है। सो आप लोग काम कर सकते हो, यहाँ पर न्यूजीलैंड से फाइव प्लेयर्स ले सकते हो या फिर फोर प्लेयर्स भी आप लोग ट्राई कर सकते हो, बट ऑस्ट्रेलिया से आप लोगों को ज़्यादा प्लेयर्स लेना होगा क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम ये मैच विन कर सकता है। सो हम लोग अभी यहाँ पर एक काम करने वाले सिक्स प्लस फाइव का कॉम्बिनेशन क्रिएट करने वाले हैं ग्रैंड लीग के लिए। सिक्स प्लस लेंगे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एंड फाइव प्लस लेंगे न्यूजीलैंड की तरफ से। सबसे पहले हम लोग विकेट कीपिंग से प्लेयर्स ले लेते हैं, एक काम कर लेते फिल्टर करके प्लेयर्स को लेंगे। सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया को सिलेक्ट कर लेते हैं। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से विकेट कीपिंग में दो ऑप्शन है, जॉर्ज इंग्लिश जो कि हंड्रेड परसेंट खेलेगा एंड मैथ्यू वेड अनअवेलेबल है। सो ये इंपॉर्टेंट नहीं होगा। जॉर्ज इंग्लिश बैटिंग फास्ट में आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि बैटिंग फास्ट में इसका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहता है। सिक्सटी सिक्स परसेंट सिलेक्शन है, सो बैटिंग फास्ट के लिए इंपॉर्टेंट होगा। बट अभी मैं इसको नहीं लेने वाला हूँ क्योंकि हमारे पास और भी अच्छा ऑप्शन है। डेविड वार्नर 88 परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंटली जो वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट टी ट्वेंटी सीरीज हुआ था उसमें बहुत बेहतरीन प्रदर्शन किया था डेविड वार्नर ने। सो नो डाउट आप लोगों के लिए एक बेस्ट सेव ऑप्शन होने वाला है डेविड वार्नर। आप लोग चाहो तो डेविड वार्नर को ले सकते या फिर ट्रेविस हेड को भी ले सकते हो। ट्रेविस हेड का सिलेक्शन लो है बट ये भी काफ़ी अच्छा प्लेयर है, स्पेशली न्यूजीलैंड में अच्छा बैटिंग कर सकते हैं ट्रेविस हेड। सो मैं अभी यहाँ पर अपने टीम में ट्रेविस हेड को पिक करने वाला हूँ, डेविड वार्नर को मैं ड्रॉप कर दूंगा क्योंकि जीएल के लिए मैं यहाँ पर यूनिक टीम बना रहा हूँ। उसके बाद मिचेल मार्श 68 परसेंट सिलेक्शन है, स्टीव स्मिथ सेवन परसेंट सिलेक्शन है। स्टीव स्मिथ शायद ये मैच नहीं खेलेगा, सो अभी उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा। यहाँ पर मैं मिचेल मार्श को रखूंगा। एंड टीम डेविड की अगर बात करें, देखो टेन परसेंट सिलेक्शन है दोस्तों, बट काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स होने वाला है जीएल के लिए क्योंकि अगर फास्ट इनिंग्स में ऑस्ट्रेलिया बैटिंग कराता है डेफिनेटली इसका बैटिंग आएगा एंड ये बहुत जल्दी थर्टी या फिर फोर्टी रन स्कोर कर सकता है। तो बैटिंग फास्ट में ही इंपॉर्टेंट होगा। बैटिंग सेकंड में चाहो तो टीम डेविड को ड्रॉप कर देना। अभी मैं इसको अपने टीम में नहीं रखूंगा ऑलराउंडर की अगर बात करें, देखो यहाँ से मैं दो ऑलराउंडर को लेने वाला हूँ। Glenn Maxwell must pick option है एंड चाहो तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी बना सकते हो ग्लेन मैक्सवेल को इस मैच में, क्योंकि बॉलिंग भी करेगा एंड बैटिंग से डेफिनेटली अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला है। Matthew Short thirty three percent selection है, सिलेक्शन थोड़ा सा लो है क्योंकि रिसेंट परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं किया है। सो अगर ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है तो आप लोग मैथ्यू शॉर्ट को भी ले लेना। सेकेंड इनिंग्स में बैटिंग में इसको ड्रॉप कर सकते हो आप लोग, क्योंकि उतना ज़्यादा बॉलिंग नहीं करेगा, एक से दो ओवर बॉलिंग करेगा मैथ्यू शॉर्ट। सो अभी मैं इसको रखने वाला हूँ। बॉलर्स की अगर बात करें तो मैं दो बॉलर्स के साथ जाऊँगा। मिचेल स्टार्क को मैं अपनी टीम में रखूँगा। एडम जैम्पा का देख लो फोर्टी परसेंट सिलेक्शन है। ये बॉलिंग सेकेंड में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि मैंने मैथ्यू शॉर्ट को ऑलरेडी रखा है तो मैं एडम जैम्पा को अभी नहीं रखूँगा। अभी मैं अपनी टीम में यहाँ से पैट कमिंस को रखने वाला हूँ। बट अगर आप लोग थोड़ा सा और रिस्क लेना चाहते हो तो जॉश हेजलवुड को भी पिक कर सकते हो। Nathan Ellis and S Johnson अभी उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा। अगर एस जॉनसन खेलता है तो जीएल के लिए ट्रम्प कार्ड होने वाला है, इस बात का आप लोग ध्यान रखना। अब हम लोग प्लेयर सिलेक्ट कर लेते हैं न्यूजीलैंड की तरफ से, वहाँ से कौन कौन सा प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होगा देख लो। सबसे पहले विकेट कीपिंग की अगर बात करें, देखो Devon Conway and Tim Seifert unavailable है, सो डेवन सो डेवन कॉनवे ही खेलने वाला है। 76% सिलेक्शन है, काफ़ी अच्छा प्लेयर्स है, सो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा। मैं डेवन कॉनवे को अभी अपने टीम में रखने वाला हूँ। बैटर्स की अगर बात करें, चार ऑप्शन है आपके पास, Glenn Phillips, Finn Allen, Mark Chapman and Will Young. Mark Chapman अगर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करता है तो ही लेना। सो मार्क चैपमैन मुझे लगता है बहुत नीचे बैटिंग करने आएगा, सो इसको आप लोग ड्रॉप कर देना। ग्लेन फिलिप्स ये भी मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करेगा, बैटिंग फास्ट में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है एंड बैटिंग सेकंड में चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो। सो अभी मैं अपने टीम में यहाँ पर फिन एलन को रखने वाला हूँ, सिक्सटी टू परसेंट सिलेक्शन है, काफ़ी अच्छा प्लेयर्स है। ऑलराउंडर की अगर बात करें तो देखो यहाँ पर Mitchell Santner, Rachin Ravindra and J Klaasen, ये तीन ऑप्शन है। Rachin Ravindra and Mitchell Santner खेलने वाला है, seventy six and ninety three percent selection है दोनों का। सो अभी मैं दोनों को अपने टीम में रखने वाला हूँ क्योंकि ये दोनों प्लेयर्स ही बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। मिचेल सेंटनर स्पेशली जीएल के लिए best captain and vice captaincy का ऑप्शन होगा एंड स्मॉल लीग के लिए राचिन रविंद्र बहुत अच्छा वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन होने वाला है इस मैच में दोस्तों, क्योंकि दोनों ही काफ़ी अच्छा प्लेयर्स है। एंड आप बॉलर्स की अगर बात करें तो मैं एक बॉलर्स के साथ जाने वाला हूँ। अभी मैं यहाँ पर अपने टीम में ए मिलन को रखने वाला हूँ। टीम साउदी काफ़ी अच्छा प्लेयर्स है, एक्सपीरियंस प्लेयर्स है, सिक्सटी टू परसेंट सिलेक्शन है, बट अभी उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा, सो आप लोग इसको ड्रॉप कर सकते क्योंकि मुझे यूनिक टीम क्रिएट करना है। सो मैं अभी यहाँ पर ए मिल्स के साथ जाने वाला हूँ। लॉकी फर्गूसन ओपनिंग ओवर्स में बॉलिंग करेगा एंड डेथ ओवर्स में भी बॉलिंग करने वाला है। लॉकी फर्गूसन भी इंपॉर्टेंट होने वाला है, सिलेक्शन बहुत लो है क्योंकि अभी मेरे टीम में प्लेस नहीं बन पा रहा है। सो मैं अभी ए मिल के साथ जाने वाला हूँ। इस शोडी बॉलिंग फास्ट में इंपॉर्टेंट होगा, वरना उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा, सो इसको आप लोग ड्रॉप कर देना। अब कैप्टनसी एंड वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें, सबसे पहले स्मॉल लीग का बात कर लेते हैं। स्मॉल लीग में यहाँ पर डेफिनेटली सभी लोग कैप्टन करेंगे ग्लेन मैक्सवेल को एंड वाइस कैप्टन करने वाला है राचिन रविंद्र को। यही बहुत सारे लोगों यहाँ पर लेके आएगा, बट जीएल में उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा क्योंकि जीएल में बहुत सारे लोग ऑलरेडी इसको कैप्टन वाइस कैप्टन लेके आएगा। सो आप लोग चाहो तो वाइस कैप्टन बना सकते, बट ग्रैंड लीग में आप लोगों के पास यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन होने वाले मिचेल सेंटनर, देख लो सिलेक्शन बहुत ज़्यादा लो है एंड ट्रेविस हेड का भी सिलेक्शन लो है, ये भी अच्छा ऑप्शन होगा एंड मिचेल मार्श ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन होने वाला है जीएल में कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी का। तो जीएल के एक दो टीमों में इनको कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बनाना। एंड बॉलिंग की तरफ से मिचेल स्टार्क आप लोगों के लिए काफी अच्छा वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन होने वाला है। सो इस बात का आप लोग ध्यान रखना दोस्तों। मैं अभी अपनी टीम में यहाँ पर रचिन रविंद्र को वाइस कैप्टन करने वाला हूँ। एंड कैप्टनसी की अगर बात करें तो मैं अभी मिचेल सेंटनर को कैप्टन लेकर जाऊंगा। बाद में मैं टॉस के अकॉर्डिंग एंड pitch report के अकॉर्डिंग डेफिनेटली यहाँ पर चेंजेस करूंगा। अभी एक और बार मेरी टीम का प्रीव्यू देख लो। यहाँ पर मैंने as a trump card players pick किया है मैथ्यू शॉर्ट को, ए मिलन को। अभी दो मेरे पास ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स है। And captaincy and vice captaincy का ऑप्शन मैंने ऑलरेडी आप लोगों को दे दिया है। सो टॉस के बाद सारा अपडेट आप लोगों को टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना। एंड हाँ, चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ऐसे ही और आप लोग अगर dream eleven prediction related videos देखना चाहते हो।